हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आपका दोस्त इंजीनियर गुड्डू श्रवण आपके अपने यूट्यूब चैनल में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं रेलवे जूनियर इंजीनियर का जीडीसी का सिलेबस, यानी कि जनरल डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम का सिलेबस बताने वाले हैं जूनियर इंजीनियर का। वही सिलेबस पढ़ के दोस्तों हम आज रेलवे में ग्रुप डी से जूनियर इंजीनियर बने हैं ट्रैक मशीन डिपार्टमेंट में। तो दोस्तों आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए ताकि आपको पता चल सके कि रेलवे में जूनियर इंजीनियर बनने के लिए जीडीसी एग्जाम पास करके आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कौन सा टॉपिक पढ़ना है, कौन सा चैप्टर पढ़ना है, पूरा इस वीडियो में डिटेल से पता चल जाएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो दोस्तों आप कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए इस टाइप का वीडियो हमेशा लाते रहते हैं। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ये रहा दोस्तों railway junior engineer track machine department का एग्जाम पैटर्न का नोटिस दोस्तों, जो कि दोस्तों रेलवे रिक्वायरमेंट सेल सिकंदराबाद के द्वारा उनतीस सात दो हज़ार इक्कीस को जारी किया गया था। इसमें दोस्तों क्या है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एग्जाम पैटर्न, इसको जूम कर लेते हैं थोड़ा। एग्जाम पैटर्न यहाँ पे बताया गया है कि junior engineer track machine in GDC और technician grade three track machine. ये जो वैकेंसी आया था दोस्तों आ, आपका नोटिफिकेशन नंबर एक, नोटिफिकेशन नंबर टू, ठीक है, ये दोनों आया था। तो जेई का भी आया था और टेक्नीशियन का भी आया था। इसमें जो पहले जो था एग्जाम पैटर्न इस टाइप के था आपका, जिसको चेंज करके अभी ये कर दिया गया था। यानी कि पहले क्या दिया गया था कि आपका पचास क्वेश्चन आएगा, आपका जीके जीएस आएगा, मतलब जनरल जो कंपटीशन में आता है, और टेक्निकल से सौ क्वेश्चन, यानी कि टोटल 150 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि 120 मिनट दो घंटे में आपको सोल्व करना है। ऐसा कुछ दिया गया था फर्स्ट नोटिफिकेशन में। लेकिन फिर क्या है कि इसको सुधार के कम कर दिया गया। आपका जो है 40 क्वेश्चन जो है आपका आपका जनरल से कर दिया गया और टेक्निकल से 60 क्वेश्चन कर दिया गया, जिसको आपको डेढ़ घंटा नब्बे मिनट में सॉल्व करना था। तो दो दोस्तों ये था आपका एग्जाम पैटर्न। अब आइए जानते हैं कि सिलेबस क्या था, टेक्निकल में हमको क्या क्या पढ़ना था ये हम जानते हैं। जनरल में तो सभी को पता होता है दोस्तों कि जनरल अवेयरनेस यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, general awareness, physics, chemistry, basic of computer application, basic of environment and pollution control, ये सब पढ़ना था जनरल में। इसमें मैथ मैथ रीजनिंग नहीं था, जनरल में केवल जीके जीएस था, मैथ रीजनिंग नहीं था। तो दोस्तों अब आइए जानते हैं कि टेक्निकल में हमको क्या क्या पढ़ना था, कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना था, कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना था सभी ब्रांच के लिए। जैसे कि बहुत सारे ब्रांच के लोग इसमें एलिजिबल थे। आइए जानते हैं आगे कि कौन कौन से ब्रांच वाले एलिजिबल थे और उनका सिलेबस क्या था, क्या क्या पढ़ना था। तो दोस्तों आइए जानते हैं। तो ये था दोस्तों आपका सिलेबस का, इस टाइप के कुछ सिलेबस था जो कि जारी किया गया था आपको अट्ठाईस दो दो हज़ार बाईस को जारी किया गया था। जिस समय वैकेंसी आया था उसी के कुछ दिन बाद ये जारी किया गया था। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए ये नोटिस है for candidate who applied for the post of junior engineer track machine GDC one दो हज़ार इक्कीस, उनके लिए ये सिलेबस बताया गया। Further to the GDC notification number एक दो हज़ार इक्कीस issued by RRC Secunderabad, जो कि आरआरसी सिकंदराबाद है, सिकंदराबाद जोन, उसके द्वारा ये जारी किया गया था। इसी में हम लोग आ, मतलब यही वैकेंसी में हम लोग अभी जूनियर इंजीनियर बन चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो सिलेबस दिया गया है आपका इलेक्ट्रिकल एंड एलाइड इंजीनियरिंग, यहाँ पर देखिए syllabus for electrical and allied engineering, यानी कहने का मतलब है दोस्तों कि इलेक्ट्रिकल वाले भी एलाइड इंजीनियरिंग वाले भी इसमें एलिजिबल थे। तो दोस्तों उनका सिलेबस क्या था, उनको क्या पढ़ना था, आइए जानते हैं। तो दोस्तों उनको देखिए basic concept, concept of resistance इस टाइप से था कुछ आपका, सर्किट लॉ आप देख सकते हैं, फिर AC fundamental, measurement and measuring instrument, आप डिटेल से पढ़ लीजिएगा, थोड़ा इसकी क्वालिटी खराब है, आप वीडियो को क्वालिटी बढ़ा के आप अच्छा से पढ़ सकते हैं। क्या कीजिएगा, ऐसा ही जारी किया गया था इसलिए ऐसा ही मेरे पास है। आप देख सकते हैं इसको ठीक से आप टॉपिक को देख लीजिएगा, एक एक हम पढ़ेंगे तो बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए आप खुद से देख लीजिएगा कि क्या है। इसका मैं जो इसका जो पीडीएफ का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप जाके चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था इलेक्ट्रिकल का कुछ इस टाइप के था आपका। यहाँ पे देखिए ना टोटल आपका ग्यारह भाग में बांटा गया है इसको, ठीक है। फिर आगे चलते हैं दोस्तों, देखिए इलेक्ट्रॉनिक के लिए क्या था, syllabus for electronic allied engineering. देखिए इलेक्ट्रॉनिक के लिए इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स एंड मटेरियल पहला में था आपका, फिर दूसरा में है electronics device and circuit circuits, तीसरा में है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, चौथा में आपका लीनियर इंटीग्रेटेड सर्किट, पांचवा में आपका micro processor and micro controller. ये था इलेक्ट्रॉनिक वाले के लिए, यानी कि सबका अलग अलग सिलेबस था। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक ब्रांच से बिलोंग करते हैं तो आपको यही पढ़ना है सिर्फ, आप इलेक्ट्रिकल से बिलोंग करते हैं तो ऊपर जो था वो पढ़ना है सिर्फ आपको, इस टाइप से था आपका। देखिए यह छठा में था इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट, सातवां में था कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, आठवां में था डाटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क, नौवां में था आपका कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, दसवां में था बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। तो इतना जो सब इतना जो टॉपिक किसका है वो है टॉपिक आपका इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन का, था ये चीज़ आपको पढ़ना था। फिर है दोस्तों आपका मैकेनिकल का सिलेबस क्या था ये जानते हैं, syllabus for mechanical and allied engineering group JE, ठीक है। तो पहला था आपका इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, ठीक है, दूसरा था आपका मटेरियल साइंस, इसमें आप देख लीजिएगा क्या क्या टॉपिक है ध्यान से, ठीक है। उतना हम बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए हम मेन मेन टॉपिक आपको बताते हैं, चैप्टर क्या क्या पढ़ना था। फिर है दोस्तों strength of materials, strength of materials, फिर है दोस्तों चौथा मशीनिंग, पांचवा है आपका वेल्डिंग, फिर है दोस्तों आपका छठा है ग्राइंडिंग एंड फिनिशिंग प्रोसेस, सातवां है मेट्रोलॉजी, ठीक है, आठवां है आपका दोस्तों fluid mechanics and hydraulic machinery, नौवां है आपका इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट, दसवां है आपका थर्मल इंजीनियरिंग। तो इस टाइप से कुछ सिलेबस था दोस्तों, आप देख सकते हैं, आपको पता चल गया होगा। मैकेनिकल के लिए सबसे नीचे था, फिर था आपका इलेक्ट्रॉनिक वालों के लिए, फिर था आपका ऊपर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वालों के लिए। यानी कि ये तीन लोग जो वैकेंसी आया था जीडीसी का हम लोग का, इसमें तीन ब्रांच वाले एलिजिबल थे। तो इस टाइप का कुछ वैकेंसी आया था दोस्तों, ये हमारा वैकेंसी आया था दोस्तों। अगर ये आपकी वैकेंसी कुछ आती है तो इसको देखने के बाद आपको क्या है कि अंदाजा ये लग गया होगा कि किस टाइप से क्वेश्चन किस कौन सा टॉपिक से पूछा जाता है। बताने का मकसद हमारा ये, बहुत लोग पूछे भी थे कि क्या क्या सिलेबस होता है, आप बताइए बताइए। तो दोस्तों हमारा सिलेबस यही था आपका जो है, आपका मैं ये मान के चलिए आपकी 80 से जो 90% जो सिलेबस है टेक्निकल का आपका यही रहने वाला है सभी ब्रांच के लिए। कोई भी जीडीसी आता है तो जूनियर इंजीनियर का, अगर जो आपका ब्रांच उसमें एलिजिबल है तो मैक्सिमम चांस है कि आपका जो सिलेबस है यही रहने वाला है, यही टॉपिक रहने वाला है, यही टॉपिक आपको पढ़ना है। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर जी वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों अभी तक भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के पास जो डीजीडीसी का सिलेबस जानना चाहते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।